परिक्रमा मार्ट पर हुए अवैद कब्जों को हत्वाने के लिए तैसील मिश्रिक प्रशाशन कितना संजिदा है इसे समझने के लिए बानगी के तौर पर यह एक प्रकरण काफी है तैसील इस्तरी अदिकारियों के लिए उदासीनता तब बरकरार है जब चार दिन बाद यानि 14 मार्ट से 84 कोसी परिक्रमा प्रारम हो रहा है इस 15 दिवसी परिक्रमा में देश के कोने कोने से ही नहीं विदेशों से भी संत महात्मावा ग्रहस्ट आकर शामिल होते हैं वे परिक्रमा के ग्यारा पड़ावों पर रात्री विश्राम करते हैं यह पड़ाव सीता पुर्वजन पर हरदोई की सीमा में आते हैं हरान करने बाली बात तो यह है कि मिश्रिक तहसील में भूमी 25 के लिए बनवारी लाल सुलब हैं उन्हें किसी सक्षम अधिकारी द्व को लेकर दिवात उत्पन है लेकिन कानून को के प्राइवेट मुंसी बनवारी द्वारा उस मुझमीन को लगभग 20 बार मापा जा चुका है लेकिन अभी तक कोई निर्णाय नहीं हो पाया है अकिर तैसील में मौझूद बनवारी लाल किसके आदेश में भूमी नाप रहे है क्या विपक्चियों का कोई नोटेस उपलब्द कराई गई यदि भूमी की पैमाईश की गई तो उसकी रिपोर्ट क्यों नहीं तयार की जाती है ऐसा तो नहीं है कि भूमी के नाम पर उपरोक्त व्यक्ति के द्वारा अन्य व्यक्तियों के द्वारा साथ गार्ड कर भूम प्रफिश किसके आदेश से हो रही थी नायब तैसीलदार विदेश ने अज्यानता दिखाते हुए बताया कि परिक्रवा मार की पैमाइस हो रही थी बनवारी कानून गो का हेल पर पैमाइस करा रहा है जबकि तैसीलदार चंद्रकांत्र पार्थी ने आइंडिया को बताया क कि बनवारी तैसील में कोई करंचारी नहीं है और पैमाइस के लिए कोई आदेश नहीं दिया गया है इस्टूड़ी आयस लखनों में ही सिविल सेवा की तैयारी के लिए के बेस्ट फेकलिटी के साथ एक मॉडरन कैंपस सुपलब्द करा रहा है अब स्टूरेंट बारवी के बाद ही आयस और पीसेस की तैयारी कर सकते हैं इसमें बारवी के बाद आप ग्रेजुएशन करते हुए जो छात्र हैं वो आयस के परिक्षा के लिए तैयार किये जाते हैं अगर आप ग्रेजुएशन कर चुके हैं तो आप हमारे स्पेशल बैच में आयस और पीसेस की त खबर आपकी नजर हमारी देखते रहे आई इंडिया